नमस्कार दोस्तों दोस्तों भारत के हिंदू संप्रदाय में विवाह आयोजन के दौरान कई प्रकार की रस्मों का प्रदर्शन किया जाता है। ऐसी ही एक रस्म होती है जब दुल्हन की बहन द्वारा दूल्हे के जूते चोरी कर लिए जाते हैं। सवाल यह है कि यह परंपरा क्यों बनाई गई? जूते ही क्यों, दूल्हे की पगड़ी अथवा कटार की चोरी भी तो की जा सकती थी। चलिए जानते हैं। तलवार या कटार किसी भी पुरुष के शौर्य का प्रतीक होती है। उसकी चोरी पुरुष की लापरवाही को प्रमाणित करती है। इसलिए कटार की चोरी करवा कर दूल्हे को लापरवाह प्रमाणित नहीं किया जा सकता था। पगड़ी किसी भी पुरुष के मान, सम्मान और अभिमान का प्रतीक होती थी। इसलिए पगड़ी की चोरी असंभव है। किसी भी पुरुष के लिए सबसे महत्वपूर्ण तीसरी वस्तु उसकी पादुका होती है। जूते या पादुका मनुष्य के आचरण और व्यवहार को प्रदर्शित करते हैं, परंतु सुरक्षा और सम्मान के प्रतीक नहीं होते। इसलिए जूते चुराए जाते हैं ताकि अपमान ना हो और रिश्तों में मिठास भी आ जाए। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही ज्ञानवर्धक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।